हे गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत दिल से स्वागत है। आज वीडियो जो आपके लिए मैं लेकर आई हूँ वो ख़ास करके जो बिगिनर्स है, नए नए केक सीख रहे हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का यही सवाल होता है कि एक कप में कितने ग्राम मैदा आता है, कितने ग्राम चीनी आती है, क्योंकि केक बनाने के लिए measurements बहुत ज़्यादा ज़रूरी है गाइस। तो आज हम लोग वही सारी बातें इस वीडियो में जानेंगे कि इतने एमएल का केक अगर आपके पास, कप अगर आपके पास है सॉरी, तो वो कितने ग्राम का होता है, तो आपको सही measurements उससे पता चलेंगे। तो मेरे पास जो ये cups है उसी का measurements मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो सबसे पहली और ज़रूरी बात यहाँ पर बताती हूँ कि मेरा जो ये बड़ा वाला मेजरिंग कप है, सबसे बड़ा वाला, वो है 240 ml का या 240 ml का। तो आपके पास भी अगर सेम 240 ml का ही कप है, 240 ml का, तो आप सेम measurements यहाँ पर मैं जो बता रही हूँ वो यूज़ कर सकते हैं बेकिंग के टाइम पर। और अगर आपके पास 200 ml का है, कईयों के पास 250 ml के भी cups है, तो वो measurements मैं किसी एक दिन अलग से उस पर वीडियो बनाऊंगी। तो आज हम लोग देखते हैं 240 ml के cups में कितने ग्राम मैदा आता है और बाकी की सारी चीज़ें भी। तो यहाँ पर मैंने इसमें मैदा डाल दिया है। पूरे ऊपर तक आपको शुरुआत में इस तरह से भरना है, लेकिन दबाना बिल्कुल भी नहीं है। हल्के से चम्मच से इसमें ये सारी चीज़ें डालनी है और ऊपर जो भी एक्स्ट्रा का मैदा है उसे हम लोग इस तरह से निकाल लेंगे। एकदम प्लेन करना है ऊपर का सरफेस, आपको देख लीजिए। दबा दबा कर कभी भी इसमें कोई भी चीज़ आपको भरनी नहीं है, उससे आपके measurements अलग-अलग आ सकते हैं। तो यहाँ पर ये एक कप मैदा मैंने लिया है, इसी तरह से आपको ये नापना है। तो 240 ml के कप से अगर एक कप मैदा हम लोग यहाँ पर लेते हैं तो उसका वज़न होगा गाइस 120 ग्राम या 122 ग्राम। तीन से चार ग्राम इधर उधर हो सकता है, कम या ज़्यादा। तो यहाँ पर 120 ग्राम का ये 240 ml का एक कप है। साइड में आप लोग देख सकते हैं 240 ml का अगर हम लोग थ्री फोर्थ पोर्शन लेंगे तो उसका भी मेजरमेंट मैंने साइड में दिया है। सारा आप लोग यहाँ पर पिक्चर में देख सकते हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट भी लेकर आप लोग रख सकते हैं ताकि आपको बेकिंग करते टाइम बिल्कुल भी कोई भी प्रॉब्लम ना आए। मैदे का वज़न हुआ 120 ग्राम। तो बाकी की भी सारी चीज़ें इसी तरह से मैं इस कप से नाप लेती हूँ गाइस। एकदम परफेक्ट measurements आपके साथ मैं यहाँ पर शेयर कर रही हूँ, तो इसे ज़रूर नोट करके रखिए, आपको बाद में ये काम ही आने वाले हैं। ये सारी चीज़ें क्लास में ही बता बताते हैं, वरना इतनी छोटी-छोटी बातें और टिप्स आपके साथ कोई शेयर नहीं करेगा। तो चलिए यहाँ पर मैदा तो हो गया। अब हम लोग यहाँ पर जो पिसी हुई चीनी या पाउडर शुगर है, जो कि बेकिंग के लिए हमें ज़रूर चाहिए होती है, तो उसे भी मैं यहाँ पर इस 240 ml के कप से नाप कर दिखाती हूँ कि ये भी वज़न से कितनी भरती है। तो यहाँ पर चीनी मैंने इसमें डाल दी है इस तरह से, देख लीजिए।
सेम उसी तरह से जैसे हमने मैदा इसमें भरा था, एक्स्ट्रा की चीनी ऊपर से निकाल लेनी है। तो अगर हम लोग इस चीनी को grams में कन्वर्ट करेंगे तो इसका वज़न होगा गाइस 200 ग्राम और बाकी के भी सारे measurements आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और हाँ, यहाँ पर अगर आप इसी 240 ml के कप से जो icing शुगर या जो कोकोआ पाउडर होती है, ये दोनों भी चीज़ें अगर नापेंगे ना तो उसका वज़न सेम ही होगा। तो icing शुगर जो Whipped cream में यूज़ होती है तो उसका वज़न भी आपको पता होना चाहिए और कोकोआ पाउडर भी chocolate cake में और बाकी की सारी चॉकलेट की जो चीज़ें होती है उसमें यूज़ की जाती है तो उसका वज़न होगा गाइस 240 ml के कप से 120 ग्राम और बाकी के भी measurements मैंने यहाँ पर पिक्चर में दे दिए हैं। इसके बाद केक बनाने में और एक चीज़ यूज़ होती है गाइस, वो है बटर। तो बटर भी अगर आप इस 240 ml के कप से मेजर करेंगे तो उसका वज़न grams में होगा 227 ग्राम, 227 grams, three fourth cup, two third cup, half cup, इसके सारे मेजरमेंट साइड में आपको दिख रहे हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों के मन में ये कन्फ्यूजन होता है, वन थर्ड, टू थर्ड, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। यहाँ पर नॉर्मल रूम टेम्परेचर का बटर आपको लेना है तो उसका वज़न इतना होगा। केक बनाने के लिए हमें जैसे मैदा, चीनी, कोकोआ पाउडर, बटर वगैरह भी लगता है, उसी तरह से हमें इसमें कई बार दूध हम लोग यूज़ करते हैं, कई बार पानी यूज़ करते हैं और कई बार तेल भी। तो इसका भी सारा मेजरमेंट मैंने यहाँ पर दिया है लिक्विड चीज़ों का। देख सकते हैं एक कप हमारा 240 ml का ही है और उसका वज़न भी यहाँ पर होता है 240 ml। लेकिन कन्फ्यूजन जहाँ पर होता है वो है three fourth cup, two third cup, one third cup, तो इसके भी measurements मैंने यहाँ पर दिए हैं। इसके बाद यहाँ पर सबसे ज़रूरी एक इंग्रेडिएंट की बात आती है, वो है गाइस icing करते टाइम हम लोग जो Whipping cream या हेवी क्रीम यूज़ करते हैं उसका वज़न अगर आप grams में कन्वर्ट करेंगे तो वो कितने grams की होगी। तो 240 ml का एक कप भर के अगर आप ये Whipping cream या हेवी क्रीम लेते हैं तो उसका वज़न होगा गाइस 235 ग्राम या 235 grams. एक टेबलस्पून का भी वज़न मैंने नीचे दिया है। एक टेबलस्पून Whipping cream होती है 15 ग्राम के बराबर। तो जो मेजरिंग cups होते हैं गाइस, उसी के साथ इस तरह के मेजरिंग स्पून्स भी मिलते हैं। तो जो बड़ा वाला कप आता है वो 240 ml का हो या 250 ml का या 200 ml का भी हो, उसी के साथ जो टेबल स्पून, टी स्पून या हाफ टी स्पून के जो स्पून्स मिलते हैं उसके मेजरमेंट सारे सेम ही होते हैं। और इसका यूज़ होता है खास करके जो बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा है उसे नापने के लिए, मेजर करने के लिए। हे गाइस, तो कैसा लगा आज का ये मेरा स्पेशल सा वीडियो, क्योंकि इसकी बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट की थी कि हमें सारे grams में measurements बताइए। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जिनके पास 200 ml का या 250 ml का, 250 ml का कप है, उनके लिए भी सारे measurements grams में मैं लेकर आऊँगी, तो वो भी वीडियो हम लोग ज़रूर बनाएंगे।
आई होप आज का ये मेरा मेजरमेंट का वीडियो आप सभी लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगा होगा, क्योंकि बेकिंग इससे बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है, परफेक्ट हो जाती है। तो अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching guys, take care.